हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेकर चलेंगे हिंदी के टॉप 20 क्वेश्चंस और उसका आंसर, जो बेहद ही महत्वपूर्ण होगा आने वाले आपके एग्जाम के लिए, चाहे आप यूपीपी दे रहे हैं, एएसआई दे रहे हैं, जूनियर असिस्टेंट देने वाले हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के जो भी एग्जाम है और यूपीपी को टारगेट करते हुए, जैसा कि कांस्टेबल एग्जाम 18 फरवरी को संभावित है, होने वाला है, उसी को टारगेट करते हुए इस सीरीज को स्टार्ट किया गया है। चैनल पे यदि आपने पहली बार विजिट किया है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आपको बता देता हूं कि इसमें जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं और इस टेस्ट सीरीज में करवाए जाएंगे, इसको आप बेहतरीन ढंग से याद कर लीजिएगा एक्सप्लेनेशन के साथ, क्योंकि दोस्तों इसमें आपको डिट्टो इसी तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे। तो याद कर लीजिएगा, कॉन्सेप्ट भी बताए जाएंगे, जो इसका व्याख्या होगा बहुत ही शानदार तरीके से इसमें बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, क्रम से देखिएगा और ज़्यादा आपका समय नहीं लेंगे। आप अच्छी तरह से यदि हिंदी आप पूरा पढ़ लिए सिलेबस, तो मान के चलिए आपका ये प्रैक्टिस सेशन है और कम से कम समय में अच्छा प्रैक्टिस करने वाले हैं और अच्छे से अच्छे क्वेश्चन इसमें आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, सभा में कई लोग उपस्थित थे, इस वाक्य में सर्वनाम है। क्या पूछ रहा है? सर्वनाम। जब आप पेपर देने जाइए तो जरूर देखिए कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो इसमें सर्वनाम पूछ रहा है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा, आप लोग गेस करेंगे थोड़ा सा वीडियो को रोककर, उसके बाद आप आंसर देंगे। राइट आंसर दोस्तों क्या होगा, इसमें हो जाएगा कई। कैसे होगा, चलिए एक्सप्लेनेशन बता देते हैं। सभा में कई लोग उपस्थित थे, इस वाक्य में जो सर्वनाम है वो होगा कई। सर्वनाम क्या होता है आप जानते होंगे, सिलेबस पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा अर्थात किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम के स्थान पर करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, और संज्ञा क्या होता है, जैसा कि किसी का नाम जो होता है वही संज्ञा होता है और उसके स्थान पे जो यूज करेंगे वो सर्वनाम होता है। यहाँ पे देखिए क्या होते हैं, इसके अंतर्गत मैं, तुम्हारा, तु, मैं, तुम, तुम्हारा, आप, आपका, इस, उस, यह, वह, हम, हमारा आदि सब क्या है, ये सर्वनाम है। उदाहरण, यह घर मेरे दादाजी ने बनवाया है, तो इसमें यह जो होगा ये आपका सर्वनाम होगा। इसमें आप सर्वनाम में यदि चैप्टर पढ़े होंगे तो और भी डिटेल्स में पढ़े होंगे, तो इस वजह से डिटेल्स में बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे क्योंकि प्रैक्टिस सेशन है और प्रैक्टिस में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। यहाँ पे देखिए, मैंने आज व्यायाम नहीं किया, तो इसमें मैंने जो है सर्वनाम हो जाएगा। लेकिन यहीं पे मान लीजिए रहता राम आज व्यायाम नहीं करेगा, तो राम क्या रहेगा, राम जो होगा संज्ञा हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि जहां भी नाम रहेगा वो संज्ञा होता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है, जो बोलने में बहुत चतुर हो, उक्त वाक्यांश के लिए उचित शब्द चुनिए। बातुनी, अतिशयोक्ति, वाकपट्टू या वाकजाल। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? आप वीडियो को तुरंत रोक दीजिएगा, उसके बाद आप इसका आंसर खोजेंगे, उसके बाद आंसर देंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आपका वाकपट्टू, ठीक है। राइट आंसर वाकपट्टू हो जाएगा। ये ध्यान देंगे। अब तीनों को देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ। बातूनी कहेगा तो बहुत बोलने वाले व्यक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं? बातूनी कहते हैं। अतिशयोक्ति क्या होता है? किसी बात को बहुत चढ़ा बढ़ाकर कहना, ठीक है। यहाँ पे पूरा सर रहता है अतिशयोक्ति में, ठीक है। वाकजाल क्या होता है? किसी को भ्रम में रखने या धोखा देने के उद्देश्य से आडंबर युक्त कथन करना, चातुर्पूर्ण कथन, ठीक है। तो वाकजाल इसे कहते हैं और राइट आंसर आपका जो होगा वो वाकपट्टू हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राधा गौर वर्ण की सुंदर महिला थी। वाक्य में प्रयुक्त वर्ण शब्द निम्न में से किस अर्थ को व्यक्त करता है? वर्ण के बारे में पूछ रहा है। जाति है, लक्षण है, रंग है या रूप है? तो राइट आंसर इसका बताइए क्या होगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा रंग, ठीक है। वर्ण जो है रंग को यहाँ पे डिनोट करा रहा है, राइट आंसर रंग हो जाएगा, ठीक है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। राधा गौर वर्ण की सुंदर महिला थी। इस वाक्य में प्रयुक्त शब्द वर्ण का रंग, वर्ण का अर्थ जो है रंग होता है। यहाँ पे ये ध्यान देंगे, कभी-कभी समानार्थी, ठीक है, समानार्थी में पूछ लेता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अधिकरण कारक कारक युक्त वाक्य का चयन कीजिए। पहला वाक्य क्या है? हिमाचल में बहुत शांति है। दूसरा, मैं तुमसे निवेदन कर रहा था। तीसरा है, मधुर गुरु जी से नृत्य सीख रहा है। और चौथा जो है, तुम बगिया को साफ करो। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोगों ने कारक पढ़ा होगा, जो आठ कारक होते हैं, इसमें अधिकरण कारक युक्त वाक्य का पहचान करना है, वही आपका आंसर होगा। राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल में बहुत शांति है, क्योंकि अधिकरण का जो पहचान ही होता है, अधिकरण जो होता है वो में या फिर पर होता है, ठीक है, यही इसका पहचान होता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा हिमाचल में बहुत शांति है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिक्षण में कौन सा समास है? प्रतिक्षण में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, बहुव्रीहि या अव्ययी भाव। बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा, कौन सा समास है इसमें?
राइट आंसर क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव समास। ठीक है, एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। प्रतिक्षण का समास विग्रह हर क्षण होता है। इसको यदि आप तोड़ेंगे तो इसका समास विग्रह क्या होगा? हर क्षण। प्रतिक्षण शब्द में अव्ययी भाव समास है जहां प्रथम पद या पूर्व पद प्रधान हो। यह भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। जहां प्रथम पद या पूर्व पद प्रधान हो तथा समस्त पद क्रिया विशेषण अव्यय हो उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव समास। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द स्त्रीलिंग है? मिर्च, काली मिर्च, इमली, देश, राष्ट्र, राज्य, पेट, टखना, अंगूठा, गला, हाथ, पैर। तो थोड़ा आप इसको दिमाग लगाएंगे तभी आप कर पाएंगे। चलिए इसका राइट आंसर बताते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा मिर्च, काली मिर्च, इमली। ठीक है, ये स्त्रीलिंग शब्द है। बाकी इसमें स्त्रीलिंग पुल्लिंग कई वर्ड हैं, तो आप ये देख लीजिएगा, क्योंकि एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा करेंगे तो वीडियो बड़ा हो जाएगा। और यदि आपने सिलेबस पढ़ा है तो आपको केवल प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे शॉर्ट में देख लीजिए क्या है। मिर्च, काली मिर्च, इमली आदि शब्द स्त्रीलिंग है। देश, राष्ट्र, राज्य, पेट, टखना, अंगूठा, गला, हाथ, पैर पुल्लिंग है। इन सब में जो है क्रिया यदि आप लगाएंगे तो थोड़ा सा आप पहचान कर सकते हैं। जैसे आप लोग पढ़ते ही हैं या फिर बोलते ही हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लीजिए आप पेट है तो पेट भर गया बोला जाता है, ना कि भर गई। ठीक है, अंगूठा जो है अंगूठा टूट गया बोलते हैं, ना कि टूट गई। तो क्रिया लगा के आप इस तरह से पहचान कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विनय पत्रिका किस कवि की रचना है? सूरदास, कबीरदास, तुलसीदास या बिहारी? तो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा ही होगा। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तुलसीदास। थोड़ा डिटेल्स देख लीजिए क्या दे रहा है। विनय पत्रिका तुलसीदास रचित एक ग्रंथ है। यह ब्रज भाषा में रचित है। यह भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा, याद कर लीजिएगा। किस भाषा में विनय पत्रिका रचित है? तो ब्रज भाषा में। तुलसीदास जी की जो प्रमुख रचना है याद कर लीजिए, श्री रामचरितमानस, जानकी मंगल, रामलला नहछू, बरवे रामायण, जानकी मंगल, पार्वती मंगल आदि। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक वचन बहुवचन के सही शब्द युग्म का चयन कीजिए। पहला क्या दे रहा है? मानव, मानवी। दूसरा नेता, नेतागिरी। तीसरा गुरु, गुरुओं या फिर भक्त, भक्तजन। राइट आंसर बताइए क्या होगा। राइट आंसर क्या होगा? भक्त एक वचन शब्द है और भक्तजन होता है या फिर भक्तगण भी दे सकता है, ये बहुवचन शब्द होंगे। भक्त का अर्थ क्या होता है? उपासक या सेवक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अभिजात का पर्यायवाची है आल, उपयुक्त, उत्तमा या संभ्रांत। राइट आंसर बताइए क्या होगा इसका। तो थोड़ा इसको डिटेल्स में लेकर चलेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं क्या दे रहा है। अभिजात का पर्यायवाची पहले देख लीजिए क्या होता है, पूज्य, श्रेष्ठ, उच्च, कुलीन। जिन शब्दों के अर्थ में समानता हो उन्हें क्या बोलेंगे, पर्यायवाची अथवा समानार्थी शब्द कहेंगे। तलवार का यहाँ पे पर्यायवाची है असी, करवाल, कृपाण, खड़ग, सायक, चंद्रहास। भाला का ही पूछ देता है बर्छा, नेजा, कुंत, सलाका। किरण का ज्योति, गो, अंशु, प्रभा, दीप्ति, कर, मयूख, रश्मि, मरीचि। दुर्गा के पर्यायवाची महागौरी, कुमारी, सांभवी, चंडिका, चामुंडा, कल्याणी। एक एक शब्द आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है, वरना कंफ्यूजन बनेंगे। वहां पे हो सकता है कि पद्मा दे दे और ये ऑप्शन में दुर्गा, लक्ष्मी, पार्वती तमाम ऑप्शन दे दे और कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन याद रहेगा तो पद्मा लक्ष्मी जी का होता है तो आप कर जाएंगे। पद्मा, पद्मासना, रमा, कमला, श्री, समुद्रजा, सिंधुजा। सोना का क्या क्या पर्यायवाची होता है यहाँ पे देख लीजिए दिया है, हिरण्य, कनक, कलधौत, स्वर्ण, सुवर्ण, हाटक, हेम, कंचन, चामिकार। हनुमान के क्या क्या पर्यायवाची हैं, मारुति, रामदूत, पवन कुमार, अंजनी पुत्र, कपीश्वर, केसरी नंदन। एक बार और इसको रिपीट करेंगे तो आपको याद भी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, राहुल से दौड़ा नहीं जाता, वाच्य का प्रकार बताइए। कर्मवाच्य, कर्तृवाच्य, भाववाच्य या विधानवाच्य। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा भाववाच्य। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। राहुल से दौड़ा नहीं जाता वाक्य में वाच्य के प्रकार का सही विकल्प भाववाच्य होगा। भाववाच्य क्या होता है? जिस वाक्य में क्रिया, कर्ता और कर्म को छोड़कर भाव के अनुसार हो उसे भाववाच्य कहते हैं। और वाच्य क्या होते हैं? तो वाच्य क्रिया के उस रूपांतर को कहते हैं जिससे कर्ता, कर्म और भाव के अनुसार क्रिया के परिवर्तन ज्ञात होते हैं। और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए कर्मवाच्य के। पत्र लिखा जाता है, ये कर्मवाच्य के। कृतवाच्य के क्या होगा? जिसमें कर्ता हेड होगा, इतना ध्यान देंगे। कर्मवाच्य में कर्म हेड होगा और कृतवाच्य में कर्ता होगा। राम पत्र लिखता है, तो ये कृतवाच्य। भाववाच्य में आप इतना जान लीजिए, भाववाच्य का जैसे किया नहीं जाता, उससे ये काम हो नहीं पाता, इस तरह का जब भी रहेगा तो मान के चलिए वो भाववाच्य ही होगा। भाव का इसमें आपको पता चलेगा।
अगला क्वेश्चन है, असंगत विकल्प का चयन कीजिए। मैं बाहर खेलता हूँ, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। मैंने सुबह खाना खाया था, यौगिक क्रिया विशेषण। वह फटाफट बोलता है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। समद अधिक खाना खाता है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण पढ़े होंगे, आसानी से बता सकते हैं। इसमें असंगत पूछ रहा है, यानी कि कोई एक जो है गलत होगा। राइट आंसर बताइए क्या होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मैंने सुबह खाना खाया था, इसमें यौगिक क्रिया विशेषण नहीं होगा, ये कालवाचक का है, ठीक है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। यौगिक क्रिया विशेषण क्या होते हैं? ऐसे क्रिया विशेषण जो किसी दूसरे में प्रत्यय या पद आदि लगाने से बनते हैं, ऐसे क्रिया विशेषण यौगिक क्रिया विशेषण की श्रेणी में आते हैं। संज्ञा से यौगिक क्रिया विशेषण कौन से हैं? जैसे सुबह से सवेरे, साय, आजन्म। इसका क्या क्या होगा क्रमशः देखिए, प्रेम पूर्वक, रात भर, मन से आदि। सर्वनाम से यौगिक क्रिया विशेषण कौन कौन से हैं? यहाँ, वहाँ, अब, कब, इतना, उतना, जहाँ, जिससे। विशेषण से चुपके, पहले, दूसरे, बहुधा, धीरे आदि। क्रिया से कौन कौन से हैं? जैसे खाते हैं, पीते हैं, ठीक है, तो खाते, पीते, सोते, उठते, बैठते, ये सभी क्रिया से हैं। तो सिलेबस आप लोगों ने यदि पढ़ा है, यदि नहीं पढ़ा है तो फिर थोड़ा आपको कठिनाई होगी समझने में और इसको सॉल्व करने में, और यदि आपने पढ़ा है तो आप फटाक से कर जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। इसमें वर्तनी छांटना है, पूछ रहा है अशुद्ध शब्द छांटिए, कौन सा इसमें गलत लिखा है। आज्ञाकारी सही लिखा है, आज्ञा भी सही लिखा है, आज्ञाकारिणी भी सही लिखा है, और यहाँ पे देख लीजिए ये जो है ऐसे नहीं आज्ञाकारिणी लिखाएगा। तो यहाँ पे कुछ वर्ड दे दिए गए हैं, देख लीजिए। जैसे यहाँ पे देखिए क्या होता है, शुद्ध शब्द यहाँ पे आज्ञाकारी, आज्ञाकारिणी यानी आज्ञा का पालन करने वाला, आज्ञा यानी इजाजत, अनुमति, हुक्म, आदेश। अब जागृति दे देता है तो ये गलत है, यहाँ पे जागृति होता है। उज्जवल देख लीजिए कैसे लिखाएगा, उ आधा ज आधा ज व ल, उज्जवल ऐसे लिखाता है। अनुदित का अनुदित होता है। कवियत्री को कवयित्री बोलते हैं, ठीक है, ये वर्ड सही है। अनभिज्ञ यदि देगा तो ये जो है गलत है, ये अनभिज्ञ ये सही है। प्रतिछाया में प्रति और छाया, प्रतिछाया, ठीक है, देख लीजिए। आशीर्वाद भी बहुत बार पूछता है तो आशीर्वाद ऐसे लिखाता है, आशीर्वाद यहाँ पे व पे जो रहता है आसमानी रह रहता है। ऐतिहासिक नहीं होता है, ऐतिहासिक होता है, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कृष्णा सोबती को उनकी किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ? ऑप्शन ए हम हसमत, बी जिंदगी नामा, सी सूरजमुखी अंधेरे के और डी बादलों के घेरे।
राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा जिंदगी नामा के लिए इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। और ये कब प्रकाशित हुआ था? तो 1979 में ये प्रकाशित हुआ था और इसे जो, जो 2017 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। तो ये भी आपसे पूछ सकता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कंद मूल भोग करें, कंद मूल भोग करें, तीन बेर खाती ते बे, तीन बेर खाती है। इसमें अलंकार, तो आप अलंकार पढ़े होंगे कि जब एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आता है तो उसका हर बार जो है अलग अलग अर्थ निकलता है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन क्या है? अनुप्रास अलंकार, श्लेष अलंकार, यमक अलंकार, वीप्सा अलंकार। राइट आंसर हो जाएगा यमक अलंकार। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। यमक अलंकार, जब एक शब्द का प्रयोग दो बार होता है और दोनों बार उसके अर्थ जो हैं अलग अलग होंगे। जैसे काली घटा का घमंड घटा, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकार, वा खाए बौरा जग या पाए बौरा। श्लेष में क्या होता है? श्लेष में ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि लड़के जो हैं कंफ्यूज होता हो जाते हैं, स्टूडेंट स्टूडेंट जो है इसमें कंफ्यूज होते हैं कि इसमें पानी पानी दो बार आया है तो श्लेष में आएगा। राइमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। ठीक है, श्लेष का अर्थ होता है चिपका हुआ या मिला हुआ। जब किसी शब्द का प्रयोग एक बार ही किया जाता है पर उसके एक से अधिक अर्थ निकलते हैं तब श्लेष अलंकार होता है। ये याद कर लीजिएगा, यमक भी देगा, कंफ्यूज हो जाएंगे तो श्लेष अलंकार होगा रहीमन पानी राखिए में, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर है, मुख बाल रवि समलाल पंक्ति में अलंकार बताइए। मानवीकरण, अतिशयोक्ति, यमक और उपमा। राइट आंसर हो जाएगा उपमा अलंकार। किसी प्रस्तुत वस्तु की उसके किसी विशेष गुण, क्रिया, स्वभाव आदि की समानता के आधार पर अन्य अप्रस्तुत से समानता स्थापित की जाए तो वहां पे उपमा अलंकार होगा। जैसे इसमें कुछ चेंज मिलेंगे, जैसे सा रहेगा, सम रहेगा, सी रहेगा आदि। ठीक है, कंपेरिजन होगा। जैसे एग्जाम्पल में देख लीजिए क्या है, बाल मुख बाल रवि समलाल, मुख चंद्रमा सा सुंदर है। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? परीक्षा दो तारीख के दिन संपन्न होगी। परीक्षा में है, दो तारीख में है, के दिन में है या संपन्न होगी में है। इसमें आपको एरर ढूंढना है, यानी कि त्रुटि ढूंढना है। इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा के दिन। यहाँ पे के दिन की जगह को होगा। ठीक है, एक्सप्लेनेशन, परीक्षा दो तारीख को संपन्न होगी, ये शुद्ध होगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसमें कोई एक सेंटेंस जो है गलत है। उसने घर आते ही सबको प्रणाम किया। समझदार व्यक्ति के लिए संकेत मात्र ही पर्याप्त होता है। गिलास में दूध ऊपर तक भरा हुआ है। तुम लोग कब वापस लौटे? तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे तो आसानी से इसका आंसर पता कर सकते हैं। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तुम लोग कब वापस लौटे। तो वापस और लौटे भी ये दो बार वर्ड यूज हो रहा है मान के चलिए, तो तुम लोग कब लौटे, ठीक है, ये ऐसे सेंटेंस होगा। बाकी ये तीनों सही हैं, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। अगला क्वेश्चन है, छंदों को पढ़ते समय बीच बीच में कुछ रुकना पड़ता है, इन्हीं विराम स्थलों को क्या कहते हैं? मात्रा, बी क्रम, सी वर्ण या डी यति। थोड़ा सा भी पढ़ेंगे तो तुरंत आंसर करेंगे। तो उस रुकने वाली क्रिया को क्या बोलते हैं? यति बोलते हैं। राइट आंसर हो जाएगा यति, ठीक है। थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। छंदों को पढ़ते समय बीच बीच में कुछ रुकना पड़ता है, इन्हीं विराम स्थलों को यति कहते हैं। यति क्या होता है? छंद में नियमित वर्ण पर सांस लेने के लिए रुकना पड़ता है, यति कहलाता है। पद या चरण, छंद के प्रत्येक पंक्ति को चरण या पद कहते हैं। यह भी पूछ सकता है कि जो पंक्ति है उसको क्या बोलते हैं। गति क्या होती है? छंद के पढ़ने के प्रवाह या लय को गति कहते हैं। और तुक क्या होता है? छंद के चरणों के अंत में आने वाले समान वर्णों को तुक कहते हैं। जैसे कि कुछ ऐसे वर्ड आए जो सम, सेम सेम आपको रिपीट मिलेंगे, उसको हम लोग तुक बोलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सभी स्पर्श व्यंजन कौन से वर्ग में हैं? क, ज, फ स्पर्श संघर्षी व्यंजन पूछ रहा है, स्पर्श व्यंजन पूछ रहा है, ठीक है। क, ज, फ, भ, ल, र, य, द, स या र, ह, स। राइट आंसर बताइए क्या होगा इसका। राइट आंसर होगा क, ज, फ, ठीक है, ये स्पर्श व्यंजन वर्ग में आएंगे। एक्सप्लेनेशन देखिए, दिए गए वर्ड में से क, ज, फ ये तीनों वर्ड स्पर्शी व्यंजन की श्रेणी में परिगणित होते हैं। क वर्ग क वर्ग का प्रथम वर्ण माना जाता है, ज वर्ण च वर्ग का तृतीय वर्ण माना जाता है और फ वर्ण प वर्ग का द्वितीय वर्ण माना जाता है। सघोष अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण, ये सब आपने पढ़ा होगा। इससे भी आगे आने वाले में टेस्ट सीरीज में आपको इसके क्रम से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। यहाँ पे देखिए स्पर्श व्यंजन, इन व्यंजनों का उच्चारण मुख के विभिन्न अंगों के स्पर्श से उच्चारित किया जाता है। क से म तक कुल 25 व्यंजन व्यंजन स्पर्श हैं, लेकिन द्विगुण व्यंजन ढ और ढ है। ढ ढ को जोड़ देने पर इनकी जो संख्या है वो कुल कितनी हो जाती है? 27 हो जाती है। तो इन दोनों को भी लेंगे, 25 ये दो 27। क वर्ग जानते ही हैं, क ख ग घ अंग, च वर्ग च छ ज झ ञ, ट वर्ग का ट ठ ड ढ ण, त वर्ग का त थ द ध न और प वर्ग का प फ ब भ म, और ये दोनों ढ और ढ ढक्कन वाला, टोटल 27 हो जाएंगे।
और इस टेस्ट सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, छोटा मुंह बड़ी बात, इस लोकोक्ति का अर्थ है सिद्धांतहीन व्यक्ति, बच्चे से बोली गई बात कहकर मुकर जाना, सीमा से बाहर होकर बोलना। तो आंसर आप लोग बता ही देंगे, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सीमा से होकर बाहर होकर बोलना, ठीक है। इसके एक्सप्लेनेशन देख लीजिए, यहाँ पे वाक्य प्रयोग करेंगे। यदि मैं यह कहूँ कि हमारी यह नीति इस घर को ले डूबेगी तो छोटा मुंह बड़ी बात होगी। अपनी अपनी ढपली अपना अपना राग, मतलब सिर्फ अपने मन की करना या दूसरों के साथ तालमेल नहीं बैठना। ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, यानी संसार में कहीं समानता नहीं है। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, दोषी व्यक्ति द्वारा निर्दोष पर लांछन लगाना। एक तो करेला और दूसरा नीम चढ़ा, एक साथ दो दो दोष होना, ठीक है, याद रख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहीं खेत की सुनी सुनी खलिहान की, यानी कहना कुछ और और सुनना कुछ और, ठीक है। तो ये सभी टेस्ट सीरीज जो हैं इंपॉर्टेंट हैं, आप कम समय में बहुत बेहतरीन रिवीजन कर सकते हैं। हूबहू इसी तरह से आपसे क्वेश्चन मिलेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें। Take care, bye bye. Video को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।